नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों 16 अगस्त 2023 दिन बुधवार, अधिक मास श्रवण अमावस्या। इस दिन बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग। इस दिन यानी अधिक मास सावन अमावस्या के दिन चुपचाप कुत्ते को खिला दें ये एक छोटी सी चीज, मृत्युदंड पितृदोष तुरंत हो जाएगा खत्म। बड़े से बड़ा दुश्मन भी आपके सामने घुटने टेक देगा, पितृ प्रसन्न हो जाएंगे, वंश वृद्धि का आशीष देंगे, जन्म जन्मों के पितृ दोषों से छुटकारा मिल जाएगा, जीवन की सभी परेशानियां हो जाएंगी खत्म। और यूं कहे कि आपकी सात पीढ़ियों तक, पुश्तों तक धन दौलत की कमी नहीं होगी। यदि आपने इस बार अधिक मास सावन अमावस्या के दिन काले कुत्ते को मात्र ये एक चीज खिला दी तो आपकी फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाएगी। ऐसा दुर्लभ संयोग है। जी हाँ दोस्तों, पितृ प्रसन्न हो जाएंगे, जन्म जन्मों के पितृ दोष दूर हो जाएंगे। ऐसा दुर्लभ संयोग, ऐसे उपाय बताने वाले हैं जिन्हें यदि आप करते हैं अधिक मास श्रावण अमावस्या के दिन यानी 16 अगस्त को, तो पितृ प्रसन्न हो जाएंगे। पितृ प्रसन्न तो सब मंगल ही मंगल। तो दोस्तों कौन कौन से उपाय है और कौन सी खास चीज आपको कुत्ते को खिलानी है अधिक मास सावन अमावस्या के दिन, इस वीडियो में वही बताएंगे। बहुत लाभ देने वाली वीडियो, अवश्य लाभ मिलेगा आपको। यूं कहें कि घर परिवार में खुशियों की लहर दौड़ उठेगी, समस्त मनोकामनाएं पूर्ण कर देगी। तो दोस्तों अपने फायदे के लिए पूरा वीडियो देखिए, बीच में से वीडियो काट कर देखोगे तो कोई लाभ नहीं मिलेगा। और मैं ऐसा यकीन के साथ कहता हूं कि यदि पूरी वीडियो देखोगे तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा। तो पूरा वीडियो देखकर ही जाए। और दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश करती है, रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करें सबसे पहले, और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव अवश्य लिख दें, जिससे भगवान शनिदेव कृपा आपके आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रही। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर कर देना, जिससे और लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें। इन उपायों को करने से तो दोस्तों आपको बता दें, हिंदू धर्म में अमावस्या का दिन बेहद ही खास माना गया है। इस दिन स्नान, दान, पूजा पाठ, तर्पण करना लाभकारी माना गया है। इस दिन आपको अधिक से अधिक अपने पितरों के निमित्त उन्हें प्रसन्न करने के लिए दान धर्म के कार्य करने चाहिए। वैसे भी यह समय अधिक मास का चल रहा है और अधिक मास में पड़ने वाली अमावस्या तिथि बेहद ही खास मानी जा रही है। इस बार दरअसल इस बार अधिक मास में पड़ने वाली अमावस्या तिथि तीन साल में एक बार आती है। मान्यता है कि इस दिन जो व्यक्ति श्राद्ध कर्म करता है, अपने पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए दान धर्म के कार्य करता है, तो उसे समस्त संकटों से मुक्ति मिलती है। घर परिवार में खुशियां आती है और दोस्तों साथ ही साथ भगवान शनिदेव की भी कृपा प्राप्त हो जाती है।
पितृ प्रसन्न हो जाते हैं और इस दिन क्या करें, आप सुबह जल्दी उठें, स्नान आदि से निर्वस्त्र हो जाएं। संभव हो सके तो किसी पवित्र नदी या सरोवर में स्नान करें। अगर वह भी संभावना हो तो घर पर ही नहाने वाले पानी में गंगाजल की कुछ बूंदें डालकर घर पर ही स्नान करें और इसके बाद स्नान आदि से निवृत्त होकर सर्वप्रथम भगवान सूर्यदेव को जल अवश्य दें। भगवान सूर्यदेव के मंत्रों का जाप करें। इसके बाद घर के मंदिर की साफ सफाई कर वहां पर दीपक प्रज्वलित करें। एक सरसों के तेल का और घी और सरसों के तेल का दो दीपक आपको प्रज्वलित करने हैं। अगर संभव हो सके तो उपवास रख सकते हैं, लाभकारी रहेगा। इस दिन पितृ संबंधित कार्य करनी चाहिए, जैसे अन्न, धन, वस्त्र, दान, धर्म के कार्य करें, तर्पण करें। पितरों के निमित्त आपको लाभ मिलेगा। पितृ प्रसन्न होंगे, वंशवृद्धि का आशीष देंगे आपको और साथ ही साथ इस दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करें। इस पावन दिन भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी की भी पूजा पाठ का विधान है, इनकी भी पूजा करें। साथ ही साथ भगवान शिव शंकर और मां पार्वती की भी पूजा करें, लाभ होगा। और भगवान शनिदेव की तो आपको इस दिन आराधना अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि भगवान शनिदेव की कृपा जिस व्यक्ति पर हो जाती है तो उसके सब कार्य धन्य हो जाती है। पितृ प्रसन्न हो जाते हैं तो भगवान शनि देव के निमित्त भी आपको इस दिन पूजा पाठ अवश्य करना चाहिए और इस दिन आपको पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों का तेल का दीपक अवश्य जलाना चाहिए। संध्याकाल के समय और भगवान शनिदेव के मंत्रों का जाप करना चाहिए। सात बार परिक्रमा करें पीपल के वृक्ष की तो सब कार्य बनते चले जाएंगे, परेशानी खत्म आपके जीवन से। तो इस प्रकार करने से उपायों को लाभ मिलेगा। आपको जिस प्रकार पूजा विधि बताई है हमने, और अब बात करें कि कुत्तों से जुड़े कौन कौन से उपाय आपको करने चाहिए। अधिक मास के सावन अमावस्या के दिन जिससे आप पितरों की कृपा प्राप्त हो, भगवान शनिदेव की कृपा प्राप्त हो और आपके समस्त कार्य बनते चले जाएं, तो चलिए शुरू करते हैं। कौन कौन से कुत्तों से जुड़े उपाय है, ध्यान से सुनना, जिस प्रकार बताएं उसी प्रकार करेंगे तो ही लाभ मिलेगा। बिल्कुल भी लापरवाही ना बरते। तो दोस्तों क्या करें, सबसे पहले तो ये ध्यान रखें कि आपको अधिक मास सावन अमावस्या के दिन यानी 16 अगस्त को काले कुत्ते का दर्शन जरूर करना है। किसी भी रूप में, किसी भी माध्यम से आप कहीं ना कहीं काले कुत्ते को जरूर देखें इस दिन, और उसे देखते ही उसे सरसों के तेल से बना कोई भी पदार्थ खिलाएं। रोटी या फिर सरसों का तेल से बना वो कुछ भी, या काले तिल ही सरसों के तेल में थोड़ी भूनकर गुड़ के साथ आप खिला सकते हैं।
थोड़ा सा गुड़ हो, ज्यादा नहीं, क्योंकि मीठा नुकसान देता है कुत्ते को, तो दोस्तों लाभ मिलेगा। स्वयं भगवान शनिदेव भी आपकी सहायता करने आ जाएंगे, ये मान ले आप। और वैसे भी काले कुत्ते को शनिदेव के अलावा कालभैरव की सवारी माना जाता है, इसलिए काले कुत्ते को आप किसी भी प्रकार से इस दिन दुख ना पहुंचाएं, क्योंकि यदि आपने कुत्ते को दुख पहुंचा दिया तो साक्षात समझ लेना वे दुख आप पर आना होगा। तो उसे प्रसन्न करें आप। प्रसन्न के लिए आप उसे रोटी खिला सकते हैं या कुछ जो ब्रेड वगैरह भी आप खिला सकते हैं, मतलब उसको खुश करें आप इस दिन। और दोस्तों साथ ही साथ कुत्ते को रोटी खिलाने से काल सर्प दोष जैसी भयानक पीड़ा देने वाले दोषों से भी मुक्ति मिल जाती है, लाभ मिलेगा आपको। और अगर आप रोटी खिलाते हैं तो ध्यान रखें, रोटी खिलाने से पहले उस रोटी पर सरसों के तेल थोड़ा सा लगा लें और थोड़ा सा आप उस पर नाम मात्र के लिए थोड़ी सी हल्दी, बहुत मामूली सी। और इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद उसमें आप थोड़े से गुड़ रखकर कुत्ते को खिलाएं तो ऐसा करने से आपको अधिक से अधिक लाभ मिलेगा। जो भी नकारात्मक शक्तियां आपके ऊपर है या कोई कार्य नहीं बन रहे थे, वे कार्य भी बनते चले जाएंगे। इतना लाभ मिलेगा आपको इस उपाय को करने से। और यदि आपको लगता है कि बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं या किसी प्रकार से shani की ढैया है, shani की साढ़े साती या shani की क्रूर दृष्टि आप ऊपर के ऊपर है और लगता है कि उसकी वजह से आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा होगा, shani की प्रकोप के कारण कोई लाभ नहीं मिल रहा, तो इस उपाय को करें। ध्यान से सुनिए आप, तो लाभ मिलना शुरू हो जाएगा आपको। अमावस्या के दिन यानी 16 अगस्त की शाम के समय ये उपाय करना है। संध्याकाल के समय कुत्ते को दूध रोटी खिलाएं, दूध में रोटी मिलाकर खिलाएं। ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा, shani देव भी प्रसन्न होंगे। बनते बनते काम जो बिगड़ जाते हैं वे भी काम आपके बनने शुरू हो जाएंगे, फायदा होगा। और साथ ही साथ यदि आपकी आर्थिक दशा खराब चल रही है, धन आता है परंतु टिकता नहीं, धन आने के स्रोत खत्म हो गए हैं, आते आते रुक जाता है, तो इस उपाय को कर लें, आपको आर्थिक लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। उपाय इस प्रकार है, ये अमावस्या के दिन आपको काले कुत्ते को दही और रोटी खिलाना है। दही और रोटी खिलाएंगे तो आर्थिक दशा मजबूत होगी, लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। इस उपाय को भी करें। और दोस्तों साथ के साथ नियमित रूप से यदि आप काले कुत्ते को एक कटोरी दूध पिलाना शुरू कर देंगे, मतलब कि अमावस्या की तिथि से शुरुआत करें, कम से कम 21 दिन लगातार तो करें। थोड़ा सा दूध हो, कुछ ना कुछ दूध प्रत्येक दिन पिलाएं काले कुत्ते को। और वैसे तो कंटिन्यू करना चाहते हैं कंटिन्यू करें, परंतु 21 दिन लगातार आप करते हैं तो आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई दोष है।
तो वह ग्रह दोष है, किसी भी प्रकार का दोष है तो उस दोष का प्रभाव भी खत्म हो जाएगा। परंतु ध्यान यह रखें कि दूध जो पिलाएं उसमें मीठा बिल्कुल न डालें, उसके लिए नुकसानदायक हो सकता है। आपको अच्छे फल प्राप्त होंगे नहीं, परंतु दुष्प्रभाव आपको देखने को मिल जाएंगे, नुकसान ही होगा आप ही, उसका भी, कुत्ते का भी और आपका भी नुकसान। तो मीठा बिल्कुल न डालें इसमें। और अब बात करें कि यदि काले कुत्ते को आप रोटी पर थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा और काले तिल रखकर खिला देते हैं, गुड़ थोड़ा सा ही रखना है नाम मात्र के लिए, तो ऐसा करने से आपकी जो पिछले कुछ वर्षों से अटके हुए काम, जैसे कि नौकरी लगने को होती है, इंटरव्यू हो जाता है और कामयाबी नहीं मिलती, या घर में कोई गृह क्लेश है, आर्थिक स्थिति को लेकर मतलब कि नौकरी नहीं है तो आर्थिक स्थिति कमजोर होनी होनी है। तो यदि कोई इस प्रकार कोई परेशानी है तो काले कुत्ते को आपको रोटी पर गुड़ और थोड़े से काले तिल लगाकर खिला देते हो, आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। परंतु ध्यान रहे दोस्तों, गेहूं की रोटी होनी चाहिए, वो गेहूं के आटे की रोटी, उसमें चावल का आटा बिल्कुल ना मिला हो, यह इस बात का ध्यान रख लें। अगर लाभ लेना है तो गेहूं के आटे की ही रोटी होनी चाहिए इस उपाय को करने के लिए। और यदि आप लंबे समय से आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं, बहुत से उपाय कर लिए कोई लाभ नहीं मिल रहा, तो दोस्तों आप माता लक्ष्मी की भी इस दिन कृपा आप करना चाहते हैं तो देखो क्या करें, ध्यान से सुनना हो। काले कुत्ते को पके हुए चावल दही के साथ खिलाएं। ऐसा करने से आर्थिक समस्या का हल निकल जाता है, आर्थिक समस्या दूर हो जाती है। वैसे भी कुत्ते को ये भोजन बहुत प्रिय होता है, तो पके हुए चावल दही के साथ जरूर खिलाएं। उसमें थोड़ा नमक डाल दें, मीठा बिल्कुल नहीं डालना है। नमक न डालें तो वैसे ही पका दें, चावल सफेद दही के साथ खिला दे, लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। और दोस्तों के साथ के साथ एक उपाय बहुत महत्वपूर्ण है, ये तो आपके लिए रामबाण का काम करेगा। ये लास्ट उपाय है, ज्यादा हम नहीं बताएंगे। इस उपाय को बता देते हैं, फिर विराम देंगे वीडियो को। दोस्तों यदि आपको लगता है कि आपके शत्रु आपको परेशान कर रहे हैं, शत्रुओं से आपको डर लगता है, या फिर घर परिवार में कोई बड़ा गंभीर रोग है जो कि सही नहीं होने का नाम ले रहा है, गंभीर रोग पीछा नहीं छोड़ रहा है, जानलेवा है ये लगता है आपको, तो दोस्तों ऐसी स्थिति में आप क्या करें। अधिक मास की जो सामान अमावस्या है, इस दिन काले कुत्ते को आपको चने की दाल खिलानी है।
चने की दाल यदि आप खिलाते हैं भगवान शनिदेव का स्मरण करते हुए, पितरों का स्मरण करते हुए, तो दोस्तों आपके दुश्मन भी आपके सामने घुटने टेक देंगे। खुद ही बड़े से बड़ा पितृ दोस्त भी दूर हो जाएगा, लाभ मिलेगा। चारों दिशाओं से आर्थिक लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, बड़ी बड़ी खुशखबरियां मिलनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से कुत्ते से जुड़े कुछ हमने आपको उपाय बताए, जो आपको उपाय लगे आपके अनुसार उपायों को करें, अवश्य लाभ मिलेगा। आपको भगवान शनि देव पितरों की भी कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय भोलेनाथ।